पचास हजार का काम कर दिया और मेरी क्या जान लेंगे। सीधा सिद्धांत है, कोई भी व्यक्ति लाइबिलिटीज को लाद कर आगे नहीं चलता। लाख रुपए आता है तब एक एम्प्लॉयर को पचास हजार रुपए बचेंगे। दस लाख रुपए का काम करने के बावजूद भी वो बिजनेस लॉस में आ गया। दस लाख रुपए की सेल में हमारा profit margin।
Mettas Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों से यही बात कहूंगा कि मुस्कुराइए आप लोग लखनऊ में।
सर हम तो लखनऊ में ही हैं, आप लखनऊ आए हैं।
अच्छा अच्छा, मैं लखनऊ आया हूं। <laughs> तो चलिए मैं मुस्कुराता हूं एक बार। और आज जिस विषय पर हम बात कर रहे हैं वो विषय एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि कई बार एम्प्लॉय को ऐसा लगता है कि भाई जो भी Salary मुझे पे कर रहे हैं उसके वजह मुझे कितना काम करना है, ये आइडेंटिफिकेशन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। जैसे कोई एम्प्लॉय है, उसकी Salary सपोज ट्वेंटी थाउजेंड है, तो उसको लगता है यार मैंने पचास हज़ार का काम कर दिया और मेरी क्या जान लेंगे, है ना, बीस हज़ार रुपये मुझे दे रहे हैं और पचास हज़ार का मैंने काम कर दिया तो मेरे लिए बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये जस्टिफिकेशन करना कि किसी एम्प्लॉय की Salary कितनी है और उसको कितना काम करना है, वो कई फैक्टर्स पर निर्भर करता है। ऐसा अकेला एक फैक्टर नहीं है कि आपकी जो Salary मिल रही है अगर आपने उससे डबल भी काम कर दिया तो भी आपकी Salary का जो मेहनताना जो आपको दिया गया है वो पूरा हो गया। ये डिपेंड करता है कि उस बिजनेस की ऑपरेटिंग कॉस्ट कितनी है, उस बिजनेस में जो एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं उन एम्प्लॉयज के ग्रुप में जो आउटपुट निकाला जा रहा है उस आउटपुट की कॉस्ट कितनी है, मतलब कितना आउटपुट निकाला जा रहा है और कितना उसका कॉस्ट आ रहा है। साथ साथ इस बात पर भी डिपेंड करता है कि जिस बिजनेस में हम हैं उसमें रेशियो ऑफ प्रॉफिट कितना है। जैसे मान लीजिए एक लाख का काम किया, फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट है, तो समझ लीजिए पचास हजार प्रॉफिट होने वाला है। तो एम्प्लॉइज ने जो काम किया उनकी Salary अगर पचास हजार से कम है तो कुछ प्रॉफिट हुआ होगा। तो इस बात को एक एग्जाम्पल के रूप में समझ लेते हैं। मान लीजिए एक बिजनेस में दस एम्प्लॉय को हायर किया गया है और हर एम्प्लॉय की Salary है बीस हजार रुपए, पार्ट ऑफ एग्जाम्पल है। दो लाख रुपए पर मंथ Salary पे की जा रही है। यस और नो? दो लाख रुपए पर मंथ Salary पे कर रहा है एक एम्प्लॉयर। लेकिन इस दो लाख की Salary को पे करने के लिए और इन एम्प्लॉयज को काम करने की सुविधा देने के लिए, प्लेटफॉर्म देने के लिए, एटमॉस्फेयर देने के लिए, ऑफिस सेटअप देने के लिए एक और बहुत बड़ी कॉस्ट लग रही है। और उस कॉस्ट में क्या क्या शामिल है? नंबर वन, ऑफिस रेंट। जिस ऑफिस में ये एम्प्लॉय दस लोग बैठकर काम कर रहे हैं वहां पर एक ऑफिस का एक रेंट होगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए उस ऑफिस का रेंट है एक लाख रुपए, तो ये भी उस बिजनेस का ही खर्चा है, Salary के साथ साथ ऑफिस का खर्चा ये भी है। उसके बाद वहां पर हो गया electricity plus air conditioning plus all जो भी इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड चीजें हैं, गैजेट्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं, मान लेते हैं कि उनका खर्चा आता है लगभग तीस हजार रुपये पर मंथ, तो ये भी एक खर्चा है उसी बिजनेस का।
फाइन। इसके अलावा इंटरनेट है और बहुत सारी चीजें हैं, लगभग हम मान लेते हैं बीस हजार रुपये पर मंथ और ऑपरेटिंग कॉस्ट आ रही है उस ऑफिस को मैनेज करने की। अब एक एम्प्लॉय को तो लगा मुझे तो बीस हजार मिलते हैं, मैंने बीस हजार का काम कर दिया तो मेरी जिम्मेदारी पूरी हो गई, या मैंने चालीस का काम कर दिया जिम्मेदारी पूरी हो गई। लेकिन वास्तविकता में ऐसा नहीं होता। कॉस्ट में क्या क्या हो गया, ऑफिस रेंट हो गया, ऑफिस की इलेक्ट्रिसिटी हो गई और मिसलिनियस खर्चे हो गए। इसके अलावा कई ऐसे खर्चे जिसको हम जल्दी से कैलकुलेट नहीं कर पाते हैं, लेकिन डायरेक्ट वे में लग रहे होते हैं। जैसे हर साल रिटर्न फाइल होती है, इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल होती है, तो सीए को पैसे जाते हैं, वो भी पार्ट ऑफ ऑफिस एक्सपेंसेस हैं, है ना। हर साल कोई ना कोई चीज़ मेंटेन करनी पड़ती है, कभी लैपटॉप खराब हो गया, कभी कंप्यूटर खराब हो गया, कभी इंटरनेट की मशीन काम नहीं कर रही है, कोई सॉफ्टवेयर परचेज करना पड़ रहा है, कोई डेटा परचेज करना पड़ रहा है, वो भी उसी ऑफिस कॉस्ट का ही पार्ट है। पर हम मान लेते हैं लगभग एक लाख पचास हजार रुपए खर्च हो गए उस ऑफिस को उन बीस इंप्लॉइज के बैठने के काम करने के लिए। तो इसका मतलब एक लाख पचास हजार रुपए प्लस दो लाख रुपए, लगभग तीन लाख पचास हजार रुपए कॉस्ट आ गई उन बीस एम्प्लॉय, दस एम्प्लॉइज को उस ऑफिस में काम करने की। Is that clear? बल्कि मैंने बहुत सारे खर्चे लिए नहीं है, जब आप इसको रियल लाइफ में कैलकुलेट करोगे तो Salary से लगभग दो से तीन गुना आएगा। फिर भी हम ये मान लेते हैं कि Salary के इक्विवेलेंट लगभग साढ़े तीन लाख रुपए का खर्चा आ गया। अब किसी एम्प्लॉय की अगर कैलकुलेशन की जाए कि उसके ऊपर कंपनी का कितना बर्डन है, एक व्यक्ति जो Salary बीस हजार रुपए विड्रॉ कर रहा है उसको कितना काम करना पड़े कि वो कंपनी के लिए लाइबिलिटी ना बने। ध्यान रखिएगा, दुनिया का सीधा सिद्धांत है, कोई भी व्यक्ति लाइबिलिटीज को लाद कर आगे नहीं चलता है। एक एम्प्लॉयर एक महीना, दो महीने, तीन महीने, पांच महीने, छह महीने, एक साल उस एम्प्लॉय को बियर करता रहेगा जो लाइबिलिटी के रूप में है। उस एम्प्लॉय को भी बियर करता रहेगा जो नो, जो नो प्रॉफिट नो लॉस दे रही है, कम से कम काम कर रहा है, प्रॉफिट नहीं हो रहा, लॉस नहीं हो रहा। और उसी एम्प्लॉय को रखना पसंद करेगा लंबे समय तक जो उसको प्रॉफिट कमा के दे रहा है, मतलब बिजनेस में मनी का जनरेशन कर रहा है, है ना। तो लाइबिलिटीज कोई भी नहीं लाता है। तो एक समय ऐसा आएगा एम्प्लॉयर खुद बोल देगा कि भाई एक लाइबिलिटी है और इसको, इस लाइबिलिटी को मैं आगे बियर नहीं कर सकता। तो ये मानते हैं कि एक एम्प्लॉय को अगर दस एम्प्लॉय है तो समझ लीजिए हर एम्प्लॉय पर जिसकी Salary पंद्रह हजार, बीस हजार रुपए है, उसकी कॉस्ट पैंतीस हजार रुपए आ रही है उस ऑफिस में काम करने की। ये कॉस्ट है। अब बिजनेस में जब हम कोई काम करेंगे, प्रोडक्ट बेचेंगे, सर्विसेज बेचेंगे, तो सर्विस में या उस प्रोडक्ट में उसकी कोई ना कोई कॉस्ट जरूर होगी। जैसे मान लीजिए हम मॉडुलर किचन का बिजनेस करते हैं और मॉडुलर किचन के बिजनेस में बीस परसेंट का मार्जिन है और ऑन ऑन एवरेज हम हर महीने दस लाख रुपए की सेल करते हैं। ठीक है, दस लाख रुपए की सेल में हमारा प्रॉफिट मार्जिन कितना है? ट्वेंटी परसेंट, मतलब दो लाख रुपए का प्रॉफिट होता है। ये हो गया ग्रॉस प्रॉफिट, इसको बोलते हैं जीपी, ग्रॉस प्रॉफिट। और खर्चा हमारा कितना है? तीन पचास। उस काम को करने के एवज में अस्सी परसेंट तो कॉस्ट होगी ना, जो हमने फैक्ट्री को पे कर दी, फैक्ट्री की बात हम कर ही नहीं रहे। उस एवज में बीस लाख, दस लाख रुपए का काम करने के बावजूद भी वो बिजनेस लॉस में आ गया। क्यों? क्योंकि साढ़े तीन लाख रुपए खर्चा है और दो लाख रुपए ग्रॉस प्रॉफिट हो रहा है, तो उसको हो गया नेट लॉस कितना? एक पचास का।
इसका मतलब वो एम्प्लॉय अभी कंपनी के ऊपर लाइबिलिटी है, वो सारे मिलकर इतना भी काम नहीं कर पा रहे कि अपनी कॉस्ट को पूरा कर ले। फाइन, चलिए ये तो आपको याद हो गया कि तीन लाख पचास हजार मतलब पैंतीस हजार रुपये पर एम्प्लॉय इस कंपनी को पड़ रहा है और तीन पचास उसकी कॉस्ट आ रही है। अब कितना काम किया जाए कि प्रॉफिट हो जाए, यह समझना जरूरी है। मैंने कहा बिजनेस में बीस परसेंट का प्रॉफिट है, is that clear? तो कितनी सेल की जाए कि साढ़े तीन लाख रुपए कवर हो जाए? कितनी सेल की जाए? मैंने बताया दस लाख की सेल करते हैं, बीस परसेंट का प्रॉफिट है तो दो लाख रुपए प्रॉफिट आता है। पंद्रह लाख की सेल करते हैं, बीस परसेंट प्रॉफिट है तो तीन लाख रुपए प्रॉफिट आता है। बीस लाख की सेल करते हैं, बीस परसेंट प्रॉफिट है तो चार लाख रुपए आता है। इसका मतलब कम से कम तो चार लाख की सेल तो करें। मैं कह रहा हूं साढ़े तीन लाख रुपए हो या चार लाख रुपए खर्चा हो, अगर वो ऑफिस चार ला, बीस, बीस लाख की सेल करता है और उसका बीस परसेंट मतलब चार लाख रुपए आता है, तब एक एम्प्लॉयर को पचास हजार रुपए बचेंगे उस बिजनेस को करने में, जबकि वो उसकी खुद की Salary पूरी नहीं है। इसमें बिजनेस की इन्वेस्टमेंट भी लगी हुई है, मशीन, इक्विपमेंट, ऑफिस सेटअप सब कुछ लगा हुआ और कैपिटल लगी हुई है, तब जाके वो पचास हजार प्रॉफिट आया। अभी मैं एम्प्लॉयर के प्रॉफिट की बात नहीं कर रहा, अभी मैं बात कर रहा हूं कि इसका मतलब क्या हुआ कि पूरी की पूरी कंपनी के ऊपर बीस लाख रुपए सेल करने की जिम्मेदारी है, तब जाके साढ़े तीन लाख रुपए कवर होंगे। इसका मतलब अगर बीस लाख रुपए को मैं दस एम्प्लॉय से भाग करूं तो हर एम्प्लॉय अगर दो लाख रुपए का काम करता है तब जाके उसकी कॉस्ट ही पूरी हो रही है। एम्प्लॉय को क्या लगता है कि भाई मेरी Salary है बीस हजार, तो मैंने चालीस हजार का काम कर दिया तो कंपनी को डबल करके दे दिया। नहीं, उस बिजनेस को चलाने की एक्चुअल कॉस्ट कितनी है, और एक्चुअल कॉस्ट का मतलब है उस कंपनी के पूरे खर्चे जो अभी हमने कैलकुलेट किया साढ़े तीन लाख रुपए, और पर एम्प्लॉय पैंतीस हजार का काम, पैंतीस हजार रुपए पे हो रहा है। इसका मतलब यदि बीस लाख की सेल होगी तब जाके बीस परसेंट पर चार लाख रुपए बचेंगे। हम ये मान लेते हैं चार लाख रुपए खर्चा है, तो चार लाख रुपए का खर्चा कब पूरा होगा? जब बीस लाख की सेल होगी। मतलब हर एम्प्लॉय को कितना बर्डन आया? लगभग दो लाख रुपए की सेल का। इसका मतलब उसको अपनी Salary के दस गुना काम करना पड़ेगा, तब कंपनी को दस परसेंट प्रॉफिट भी नहीं आएगा, पचास हजार रुपये प्रॉफिट आया। ऑन ऑन एवरेज एक प्रकृति का नियम है कि आप जितना भी फल ले रहे हैं, जो आज की रेट में ले रहे हैं, उसको फल को बनने तक का जो समय लगा है ना, वो लगभग चार से पांच साल का समय है। पेड़ पहले बढ़ के बड़ा हुआ है, अब हर साल वो फल देगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि पहले साल आज आपने पेड़ लगाया आज ही फल आ जाएगा। तो इसका मतलब on on average five time of salary, salary का पांच गुना इतना आउटपुट निकालता है, वो भी उस बिजनेस में जिसमें प्रॉफिट दस बारह परसेंट है। तो हर एम्प्लॉय की जिम्मेदारी कितनी बनती है? अपनी Salary का टेन टाइम।
जब अगर बिजनेस में प्रॉफिट 20% है और अगर बिजनेस में प्रॉफिट मार्जिन और अगर कम हो जाएगा तो यहां पर रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज्यादा हो जाएगी। आप समझ पा रहे हैं ना क्यों? क्योंकि प्रॉफिट कम होगा तो उसको कवर करने के लिए ज्यादा काम करना पड़ेगा। तो ये तो बात रही रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एम्प्लॉय की, उसको कितना काम करना चाहिए। ध्यान रखेगा, किसी भी बिजनेस की सक्सेस, बिजनेस की सक्सेस की अगर बात करूं तो ये सक्सेस दो फैक्टर पे डिपेंड करती है, एक एम्प्लॉयर और दूसरा एम्प्लॉइज। इन दोनों का अलाइनमेंट ठीक होगा, दोनों एक विजन पर काम करेंगे तभी बिजनेस सक्सेस की ओर जाएगा। एम्प्लॉयर सोचे कि मैं ही सब कुछ कर लूंगा या जो कुछ भी है वो सब कुछ मेरा ही है, तो कंपनी ग्रोथ की ओर नहीं जाएगी, क्योंकि एम्प्लॉइज को लगेगा कि हम तो इसके पार्ट ही नहीं है। और जब एम्प्लॉय भी उसके पार्ट होंगे तभी वो कंपनी सक्सेस की ओर जाएगी। उसके लिए जरूरत है ये फीलिंग लाना कि yes we are the part of the business और हमारी responsibility at least 5 to 8 time, 10 time अपनी Salary की कॉस्ट का कवर करके देना है, तब जाके उस कंपनी के खर्चे पूरे होंगे। और ये तो बात रही मेरे एग्जाम्पल कि आज यहाँ एम्प्लॉयर्स भी हैं, एम्प्लॉइज भी इतने सारे हैं, तो मेरा एम्प्लॉइज से एक रिक्वेस्ट है, वो एक रफ कैलकुलेशन करे घर जाके अपने। जरूरी नहीं हम 20% की बात कर रहे हैं, कई बिजनेस में 50% का प्रॉफिट है, किसी बिजनेस में 70% का प्रॉफिट है, किसी में 5% का प्रॉफिट है। तो आप सोचो कि आप जो Salary ले रहे हैं और आपकी पूरी टीम में, ये तो मैंने एक एवरेज लगा दी ना 20,000 सबकी Salary, आप एक एवरेज लगाओ कि कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉइज इस कंपनी में काम कर रहे हैं। पीएन भी इसमें इंक्लूड है, क्योंकि पीएन अगर नहीं होगा तो आप जनरल फैसिलिटीज नहीं ले पाएंगे, पानी पीना है, खाना खाना है, चाय लेनी है, और भी कई ऐसे काम हैं जो पीएन से हम करवा लेते हैं। तो उस कैलकुलेशन में सबको शामिल करो और शामिल करने के बाद कंपनी का टोटल खर्चा टोटल कैलकुलेट करो, और उस टोटल खर्चा कैलकुलेट करने के बाद नंबर ऑफ एम्प्लॉय से भाग करोगे तो हर एम्प्लॉय कितनी Salary का पड़ रहा है पहले ये आ जाएगा, और उसके बाद कितनी सेल हो कि वो खर्चा पूरा हो जाए। अभी मैं ओनर के प्रॉफिट की बात ही नहीं कर रहा। ये कैलकुलेट जब आप करेंगे तो यस आप समझ पाएंगे कि कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एम्प्लॉय की कंपनी में बनती है। तो कोशिश करें कि आपके लोग सारी चीजों को सीखें, समझें और एक टीम बनाकर पूरे नेतृत्व के रूप में उसमें काम करें, तभी आपकी कंपनी एक बिलियन डॉलर कंपनी बन पाएगी। और इसी विजन के साथ जब आप सब काम करेंगे तो ग्रोथ की अपार संभावनाएं होंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट विषय के साथ, और धन्यवाद करता हूं कि आपने मुझे मुस्कुराने का मौका दिया, क्योंकि मैं लखनऊ में हूं। Thank you.